ये वीडियो सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो, को स्किप ना करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ के बारे में। आपको बता दूं कि पेपर से पहले हो गए बीएड फाइनल के प्रैक्टिकल। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ से संबद्ध बीएड कॉलेजों में पहली बार लिखित परीक्षा से ठीक पहले प्रैक्टिकल हो गए। विश्वविद्यालय ने मंगलवार को 25 अप्रैल से 20 मई तक कॉलेजों में बीएड फाइनल के प्रैक्टिकल का कार्यक्रम जारी कर दिया है। विश्वविद्यालय ने कॉलेजों से छात्रों को निर्धारित तिथि की सूचना देते हुए प्रैक्टिकल कराने के निर्देश दिए हैं। यदि छात्र प्रैक्टिकल में नहीं पहुंचे तो उन्हें डिग्री पूरी करने के लिए इंतजार करना पड़ेगा। विश्वविद्यालय के अनुसार प्रैक्टिकल की तय तिथियों में बदलाव नहीं होगा। सहारनपुर विश्वविद्यालय संबद्ध कॉलेजों में बीएड फाइनल के एक्स स्टूडेंट्स के प्रैक्टिकल 19 से 20 मई को मेरठ कॉलेज एवं एनएएस कॉलेज में होगी। बीएड प्रथम वर्ष के प्रैक्टिकल थ्योरी के पेपर के बाद कराए जाएंगे। उसके साथ ही बात करते हैं परीक्षाओं ने पटरी से उतारी कॉलेजों में क्लास। यूजी पीजी में सेमेस्टर सिस्टम और वार्षिक प्रणाली में परीक्षाओं के दबाव ने कॉलेजों में क्लास बेपटरी कर दी है। समय से परीक्षा और सत्र नियमित करने की कोशिशों से विश्वविद्यालय परीक्षाओं के जाल में फंसा हुआ है। जनवरी से शुरू हुई परीक्षाओं का क्रम जून तक चलेगा। कैंपस में क्लास हो रही है, लेकिन कॉलेजों में सीमित संसाधन और अधिक छात्र संख्या से यह संभव नहीं हो पा रहा है। तीन पालियों में सुबह सात से छः बजे तक पेपर से कॉलेजों में क्लास नहीं हो पा रही। सेमेस्टर सिस्टम में निर्धारित नब्बे कार्य दिवस छात्रों को नहीं मिल पा रहे हैं। परीक्षा में कैसे फंसे हैं कॉलेज? जनवरी में विषम सेमेस्टर परीक्षाएं फरवरी तक चली। पंद्रह मार्च से मुख्य परीक्षाएं शुरू, पंद्रह मई तक चलेगी। बीस अप्रैल से नौ जून तक एनईपी प्रथम तृतीय सेमेस्टर के पेपर। पच्चीस मई से कॉलेजों में बीएड की मुख्य परीक्षाएं प्रस्तावित। मई से जुलाई के पहले सप्ताह तक सम सेमेस्टर परीक्षा संभावित। इस प्रकार से जनवरी से लेकर के जुलाई तक कॉलेजों में परीक्षाएं चली हुई है, तो यहाँ पर उनकी क्लास जो है वो चलना संभव नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में छात्रों को नब्बे दिवस कार्य दिवस भी नहीं मिल पा रहा है, जिससे कि वो अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सके। तो ऐसे में छात्रों के एग्ज़ाम में क्या होगा, जब उनका सिलेबस पूरा नहीं होगा तो उनको मार्क्स कहाँ से मिलेंगे, कैसे उनका पेपर अच्छे होंगे, तो ये शासन को तय करना है। साथ में विश्वविद्यालय को देखना है कि कैसे उनकी अतिरिक्त कक्षाएं चलाई जाए, कैसे परीक्षाएं और कक्षाएं दोनों सुचारू रूप से चलाए जा सके। साथ में आपको बता दूं कि 180 शैक्षिक दिवस होने चाहिए वार्षिक प्रणाली में। 90 शैक्षिक दिवस क्लास चले सेमेस्टर सिस्टम में। चार लाख विद्यार्थियों के पेपर कराता है विश्वविद्यालय पूरे साल में और 600 से अधिक कॉलेजों का दबाव है सीसीएसयू पर। उसके साथ ही बात करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में। UPP Scholarship की एक विज्ञप्ति जारी की गई थी जिसमें कि दोबारा पोर्टल खोलने की बात कही गई थी, लेकिन आप देख लो इस न्यूज़ के माध्यम से बताया गया कि सॉरी स्टूडेंट्स, ये स्कॉलरशिप भरने का मौका सबको नहीं मिल पाएगा। आपको बता दूं कि तीन हज़ार ऐसे स्टूडेंट्स है, एससी स्टूडेंट्स की संख्या है और सामान्य की पचानवे सौ और बारह हज़ार पाँच सौ जो स्टूडेंट्स है वो अदर श्रेणी से है। आपको बताता चलूँ कि यूजी फर्स्ट ईयर के दोनों सेमेस्टरों का संशोधित रिजल्ट देर से हुआ जारी। बाईस हज़ार स्टूडेंट्स के फॉर्म रिजेक्ट किए गए। स्टूडेंट्स की मांग पर दोबारा खुलेगा स्कॉलरशिप पोर्टल, केवल एससी स्टूडेंट्स को मिला मौका।
आपको बताऊँ कि सत्रह से दोबारा मौका मिलने वाला है। सीसीएसयू द्वारा देरी से रिजल्ट देने पर स्कॉलरशिप से वंचित स्टूडेंट्स को आवेदन करने का मौका मिलेगा। यूपी सरकार के उप सचिव डॉक्टर रमेश चंद्र तिवारी ने सभी समाज कल्याण विभाग को 17 से 19 अप्रैल तक आवेदन लेने के लिए पोर्टल खोलने के लिए निर्देश दिए हैं। इसमें बीए, बीएससी, बीकॉम विभिन्न एनईपी के तहत जारी सेमेस्टर के स्टूडेंट शामिल है। समाज कल्याण अधिकारी सुनील कुमार सिंह ने कहा कि शासन के निर्देशों के अनुसार सिर्फ एससी के छात्रों के लिए पोर्टल खोलने का निर्देश आया है। इस पर स्टूडेंट्स ने ऐतराज जताया है, कहा है कि शासन को सभी कास्ट के फॉर्म को दोबारा से खोलने का मौका देना चाहिए। छात्रवृत्ति की त्रुटि दूर करने को ओबीसी छात्रों के लिए भी पोर्टल खोले जाने की मांग की गई है। छात्र लगातार जो है अपनी त्रुटि को पूर्ण करने के लिए, अपनी फॉर्म को दोबारा खुलवाने के लिए विज्ञापन जो है वो अपने संबंधित कार्यालय में दे रहे हैं, जिससे कि सभी कास्ट के यहाँ पर जो है फॉर्म को दोबारा से खोला जा सके। अब देखते हैं कि शासन क्या निर्णय लेता है, दोबारा से सभी वर्गों के पोर्टल यहाँ पर खुलेंगे या नहीं। उसके साथ ही सीएसजेएमयू यूनिवर्सिटी से भी एक नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कि बताया गया है कि शैक्षिक सत्र 2022 और 23 में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति दशमोत्तर छात्रवृत्ति योजना के लंबित आवेदन पत्रों के निस्तारण हेतु पुनः पोर्टल खोले जाने के संबंध में दिया गया है। और इस नोटिस में भी वही बात बताई गई है कि आदेश संलग्न है और एस सी एस टी स्टूडेंट्स जो है उनके लिए ही पोर्टल खोला गया है। उसी के अनुसार छात्र जो है अपने डीएसडब्ल्यू जो नोडल अधिकारी है फॉर्म भर करके अपना कंप्लीट फॉर्म जो विसंगति है वो अपनी दूर करा सकते हैं। अब देखना है कि शासन इसके लिए क्या करता है, क्या अलग वर्गों के लिए भी पोर्टल को दोबारा से खोला जाएगा या नहीं। जैसा भी कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से साथ में आपको टेलीग्राम ग्रुप में सूचित कर दिया जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा ले, उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। तो मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।